इस वीडियो में मैं आप लोगों से डिसकर्स करने जा रहा हूँ इलस्टेशन नमबर 48 और चेप्टर अड्मिशन अफ पार्टनर फॉम दे बुक टी एस ग्रिवाल एडिशन है बुक का 2024 तो इसमें आपको दो पार्टनर्स गिवन हैं जिनका नाम है A और B जो आपसमें प्रॉफिट शेयर करते हैं अंदा रेशो 5 इस टू 3 इनका इन्होंने जो नए पार्टनर अड्मिट किया है उसका नाम है C और वो उसको वन थर्ट शेयर और प्रॉफिट के लिए इंट्रिउस किया गया है इन्टू दे फर्म जिस दिन C admit हुआ उस दिन उनकी balance sheet में liability side में तो जनरेजर अपियर कर रहा था रुपेश 60,000 और asset side में profit and loss account अपियर कर रहा था एड रुपेश 20,000 खीए बच्चो तो profit and loss account अगर asset side में अपियर कर रहा होता है तो वो loss को represent करता है बच्चो इसका मतलब इसका balance debit है और debit balance of pn account जो है वो loss को represent करता है आपसे कहागिया necessary entries बनाईए in the books of the firm तो simply बच्चो आपको क्या करना है जो general reserve है उसको और जो आपका profit and loss account का balance है उसको दोनों को partners के old ratio बाटके खतम कर दिना है इसका नए partner से कोई लेना देना नहीं है तो general reserve जो कि 60,000 है इसको अब old ratio मबाटेंगे तो 37,500 A के हिस्से में आ जाएगा 22,500 B के हिस्से में आ जाएगा और इस तरह से general reserve account close हो जाएगा अब नई balance sheet में general reserve account को नहीं show किया जाएगा तो कि इससे हमने distribute कर दिया उसी तरह से profit and loss account के debit balance को आप बाट दीजिए between A and B only क्योंकि ये जो profit and loss होता है वो पुराना accumulate किया profit and loss है तो इसको जो है हम partners के old ratio ही बाटेंगे और क्योंकि ये loss है तो इसको बाटने से A और B दोनोंगी capital account debit हो जाएगे और profit and loss account credit हो जाएगा loss बाटने से capital कम होती है और capital जो कम होती है तो वो debit की जाती है ये दोनों काम partners के old ratio में करा गया है जो कि 5 is to 3 है ठीक है बच्चो तो जो accumulated profits and losses और reserves होते हैं आम तोर पे इसको नए partner के admission पे partners में distribute कर दिया जाता है इन्दे रोल profit sharing ratio अब question में केवल यही का गया था कि general entries pass करेंगे तो जो general entries pass करेंगे वो इन दोने चलों को distribute करने की ही करेंगे reserve ए credit balance था जब उसे distribute किया तो reserve खुट debit हो गया partners credit हो गया अपने old ratio में और penal account यह debit balance था जब उसे close किया तो penal account credit हो गया partners debit हो गया अपने old ratio में यह loss था इसलिए capital कम हो गयी और रिजर्व एक्तर से profit है profit जब पटा पार्टनर में तो capital increase हो गयी capital increase होती है तो credit होती है degrees होती है तो debit होती है है न बच्चो इतनी बात ध्यान रखेगा illustration 48 complete हो गया बहुँ simple साही illustration था